प्यारे बच्चों, चलिए क्लास हम लोग नाइन्थ क्लास CBSE के लिए Science सब्जेक्ट को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Class ninth CBSE subject science हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। जैसा कि प्यारे बच्चों, हम लोग पिछले क्लास में एसेलरेशन के बारे में पढ़ रहे थे कि एसेलरेशन क्या होता है, उसका एसआई यूनिट क्या होता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, हम लोग इसको पढ़ लिखे थे। आज हम लोग कुछ स्पेशल यूनिट के बारे में पढ़ेंगे। क्या होता है यूनिट, जरा उसको सीखेंगे कि ये यूनिट क्या होता है, ठीक है। अब यूनिट सीखेंगे सबसे पहले कि ये क्या होता है यूनिट। तो सबसे पहले एक रूल होता है, वो रूल क्या होता है? रूल ये होता है कि जब हमें कोई यूनिट, ठीक है, अगर जब हमें कोई यूनिट किलोमीटर पर आवर में दिया रहेगा प्यारे बच्चों, जब हमें किसमें दिया रहेगा, किलोमीटर पर आवर में, तब उससे अगर हम लोग मीटर पर सेकंड में चेंज करना चाहते हैं तो याद रखना पड़ेगा कि फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई किया जाता है। और वैसा ही दूसरा एक रूल है कि जब प्यारे बच्चों मीटर पर सेकंड में रहेगा, किसी का स्पीड या फिर वेलोसिटी जब मीटर पर सेकंड में रहेगा और हम चाहते हैं उसको कि किलोमीटर प्रति आवर बना ले, तब इसको मल्टीप्लाई करना था, पड़ता है एटीन बाई फाइव से, एटीन बाई फाइव से। तो ये दोनों मेथड आपको याद रहना चाहिए। जैसे कि एग्जाम्पल में हम लोग सिखाना चाह रहे हैं, एग्जाम्पल पहला क्वेश्चन है कि आपको चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, तो आप इसको मीटर प्रति सेकंड में कितना आंसर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, हमें सवाल कितना है, किलोमीटर पर आवर में 54 है, हमको मीटर पर सेकंड में बदलना है प्यारे बच्चों। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, चौवन को देखिए फार्मूला देखिए कि किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं, तो आप इसको पाँच बटा अठारह कीजिए, तो अठारह से कितनी बार में कटेगा, तीन बार में। तो तीन को पाँच से मल्टीपल करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह, तो ये हो जाएगा मीटर प्रति सेकेंड। यानी कि प्यारे बच्चों, जब हमें किलोमीटर प्रति घंटा में दिया रहेगा तो उसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, तो पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे, ठीक है। अब अठारह बटा पाँच से कब गुना करेंगे, जब वो मीटर पर सेकंड में दिया रहेगा तब। जैसे दूसरा एग्जाम्पल प्यारे बच्चों, इस बार हमें 25 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, ये 25 मीटर पर सेकेंड है, हमें बोल रहा है कि किलोमीटर पर आवर में कितना होगा। अकॉर्डिंग टू सिचुएशन हम लोग चेंज करते हैं कि कहाँ मीटर प्रति सेकेंड है, कहाँ किलोमीटर प्रति घंटा है, कहाँ पे चेंज करने का आवश्यकता होता है।
तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे मीटर पर सेकंड है, इसको चेंज करना है कि इसमें किलोमीटर पर आवर में। तो यहाँ कितना वैल्यू दिया है, 25 को ना चेंज करना है तो मीटर प्रति सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा जाना है तो अठारह बटा पाँच से गुना करेंगे, तो इसको अठारह बटा पाँच कर देंगे। तो ये कितने बार में कटेगा प्यारे बच्चों, तो पच पच पच्चीस, पाँच बार में। और पाँच को जब अठारह से गुना करेंगे तो अठारह पच्चीस नब्बे और यहाँ हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा। यानी कि प्यारे बच्चों, हम लोगों को अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हम लोग बिल्कुल इस तरीके से हम लोग बदल सकते हैं। ज़रा एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर थ्री। इस बार हमें दे दिया 28 किलोमीटर प्रति घंटा को चेंज करना है कि मीटर प्रति सेकंड में कितना वैल्यू होगा, what in metre per second. तो हम लोग को रूल क्या बोलता है कि जितना वैल्यू दिया रहेगा उसको लिख लीजिए। अब किलोमीटर प्रति घंटा को, किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो इसके लिए हम लोग रूल सीखे हैं कि पाई बाई एटीन यानी कि पाँच बटा अठारह से गुना कीजिए, तो इसको पाँच बटा अठारह से गुना कर दिया। तो जितना कटेगा प्यारे बच्चों तो काट देना है, जैसे कि चौदह दूनी अट्ठाईस, नौ दूनी अठारह। अब ये और कटेगा तो नहीं कटेगा, तो चौदह पच्चीस कितना, सत्तर बट्टा में कितना, नौ। तो अब इसको हम लोग किसमें बोलेंगे, मीटर प्रति सेकंड में, या फिर आप इसको डिवाइड करके पॉइंट में भी बोल सकते हैं, जैसे कि नौ सौ तिरसठ, सात जीरो नौ सौ तिरसठ, सात सात पॉइंट सात सात आते जा रहा है मीटर पर सेकेंड। तो हम इसको लिख सकते हैं सात पॉइंट आठ मीटर पर सेकेंड, यानी कि इसको जब सात सेवन पॉइंट सेवन सेवन है तो अप्रॉक्स में seven point eight metre per second लिख सकते हैं। चलिए अगला एक और एग्जाम्पल देखते हैं। इस बार हमें थर्टी मीटर पर सेकेंड है और इसको हमको चेंज करना है वाट किलोमीटर पर आवर में, यानी कि सवाल दिया हुआ रहेगा हमें मीटर पर सेकेंड में और हमें ज़रूरत पड़ रहा होगा किलोमीटर पर आवर में चेंज करने के लिए। तब इसका रूल क्या है कि थर्टी का थर्टी लिख लीजिए और इंटू इस बार मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर सेकेंड जाना है, किलोमीटर पर आवर जाना है, तो अठारह बटा पाँच से गुना कीजिए तो पाँच छक तीस, तो ये हो जाएगा one zero eight kilometre per hour. तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग सीखे कि कोई भी यूनिट को कैसे चेंज किया जाता है। अक्सर किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकेंड या मीटर प्रति सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करने की आवश्यकता होती है। तो हम लोग इन चीज़ों के बारे में सीखें। चलिए अब आइए आगे सीखते हैं। प्यारे बच्चों, जैसे कि हम लोग NCERT से Science पढ़ रहे हैं चूँकि हम लोग नाइन्थ क्लास का, क्लास नाइन्थ के लिए CBSE के लिए CBSE में Science सब्जेक्ट हम लोग चूँकि NCERT बुक को फॉलो कर रहे हैं, इसलिए NCERT बुक में होता क्या है कि उसके बीच में, यानी कि सवाल जो क्वेश्चन बुक रहता है उसके बीच में भी कुछ कुछ क्वेश्चंस रहता है। तो हम लोग आइए अब उस बीच वाले क्वेश्चंस को देखते हैं। क्योंकि पिछले दिन हम लोग एक्सेलरेशन पढ़े थे, तो एक्सेलरेशन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, तो बीच बीच में जो क्वेश्चन मिलेगा प्यारे बच्चों, तो उस क्वेश्चन को हम लोग करेंगे। सबसे पहले question number one, question first लिखा जाए। हम चूँकि बोल के लिखवा दे रहे हैं क्वेश्चन कि क्वेश्चन नंबर वन क्या है, फिर हम उसको आप सॉल्यूशन भी बोल कर लिखवाएंगे, क्योंकि हो सकता है किसी के पास बुक है या फिर किसी के पास बुक ना हो। तो पहले आप क्वेश्चन को लिख लीजिए, हम बोलकर लिखवा देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन लिखा जाए, when, when will you say, will you say a body is, a body is in, in, in के बाद पहला क्वेश्चन है और दूसरा क्वेश्चन है, शुरू से मिलाइएगा, शुरू से question, when will you say a body is in, पहला सवाल है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन और दूसरा है नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। ठीक है, तो पहला सवाल क्या है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, और दूसरा सवाल क्या है, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। तो चलिए इसका आंसर लिख लिया जाए। आंसर क्या बोल रहा है क्वेश्चन, तो पहले पहले समझ जाइए तब हम लोग आंसर करेंगे। सवाल बोला कि आप कब बोलेंगे कि कोई बॉडी जो है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में है और आप कब बोलेंगे कि कोई बॉडी नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में है। सवाल क्या बोलेगा कि आप किसी बॉडी के बारे में, किसी ऑब्जेक्ट के बारे में कब बोलेंगे कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो रहा है और आप कब बोलेंगे कि नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो रहा है। तो सबसे पहले हम ये आपको बताना चाहते हैं कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यूनिफॉर्म का मतलब ही होता है कि जो स्पीड इंक्रीज होगा वो इक्वल टाइम में होगा। यानी कि देखिए यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब समझिए कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में क्या होता है, तो इसमें स्पीड इंक्रीज करता है कब, तो इक्वल टाइम में। ठीक है, यानी कि इक्वल टाइम में स्पीड इंक्रीज करता है। लेकिन प्यारे बच्चों नॉन यूनिफॉर्म में स्पीड जो है इंक्रीज करता है अनइक्वल अमाउंट। अनइक्वल का मतलब होता है बराबर नहीं, मतलब कभी आप ज़्यादा तेज़ चल दिए, कभी आप ज़्यादा स्लो चल दिए, तो इसको हम लोग बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्म। जैसे कि हम लोग पिछले पढ़े थे यूनिफॉर्म मोशन के बारे में पढ़े थे, तो उसी से रिलेटेड एक्सेलरेशन है। तो बोला जा रहा था सवाल कि आप कब कहेंगे, when you, when will you say, आप कब कहेंगे कि पहला सवाल यूनिफॉर्म में होगा और दूसरा सवाल कब नॉन यूनिफॉर्म में होगा। तो इसका आंसर हम लोग करने के लिए चलिए कोश सॉल्यूशन, अ, इसका आंसर लिख लेते हैं। तो बोल के लिखवा रहे हैं, आप लिखिए। तो लिखिएगा answer, a body is said to be, a body is said to be in uniform, in uniform acceleration, in uniform acceleration when, when it is, it is increasing, increasing its speed, its speed equally, equally का स्पेलिंग ऐसे E Q U A double L Y, equally in equal interval of time, in equal interval of time, full stop. यानी कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम कब होगा, जब कोई बॉडी इंक्रीज होगी उसकी स्पीड इक्वली, यानी कि बराबर स्पीड में जो इंक्रीजिंग आएगी वो इक्वल आएगी इक्वल टाइम में। अब उसी के बाद फुल स्टॉप के बाद लिखेंगे कि आप कब बोलेंगे कि नॉन यूनिफॉर्म होगा, तो उसका आंसर लिखेंगे इसी में, a body is said to be, a body is said to be in non uniform acceleration when it is, when it is, when it is unequal amount of speed, unequal, देखिए यहाँ पे इक्वल लिखे थे ना, अनइक्वल अमाउंट ऑफ स्पीड, यानी कि यहाँ स्पीड जो होगा वो इंक्रीज करेगा लेकिन अनइक्वल करेगा। यहाँ पे स्पीड जो इंक्रीजिंग होती है वो इक्वल होती है, लेकिन यहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म में क्या होती है, अनइक्वल। तो यहाँ लिखिएगा unequal amount of speed in, in equal interval of time, In equal interval of time. तो सवाल क्या बोल रहा था कि आप किसी बॉडी के बारे में कब कहेंगे कि यूनिफॉर्म होगा और कब कहेंगे कि नॉन यूनिफॉर्म होगा, ठीक है।
पी ले पी ले ले।
तो हम यही बोलेंगे कि कोई भी बॉडी यूनिफॉर्म में कब होगा, तो जब उसका स्पीड इंक्रीज होगा, इक्वल में इक्वली इंक्रीज करना चाहिए इक्वल टाइम में। लेकिन नॉन यूनिफॉर्म में कब होगा, जब उसका स्पीड इंक्रीज होगा अनइक्वल, माने कि टाइम बढ़ रहा होता है लेकिन उसका स्पीड घट रहा है, बढ़ रहा है, फिर घटा फिर बढ़ा, तो हम इसको, इसको बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। प्यारे बच्चों चलिए आइए हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है, जरा पहले आप क्वेश्चन को लिख लीजिए क्योंकि हो सकता है आपके पास बुक नहीं हो। A bus, a bus decreases, decreases का spelling D E C R E A S C S, a bus decreases its speed, its speed from, from 80 kilometre per hour, 80 kilometre per hour to, to 60 kilometre per hour, 80 kilometre per hour to 60 kilometre per hour in 5 second, in 5 second. Find, find the acceleration of, acceleration of bus, find the acceleration of bus, find the acceleration of bus. चलिए तो अब इन चीज़ों को समझने के लिए देखिए इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है। क्वेश्चन, क्वेश्चन ये बोल रहा है प्यारे बच्चों, सॉल्यूशन एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले बोला कि एक बस स्टार्ट करता है चलना कितना से, तो 80 किलोमीटर पर आवर से, ठीक है। और जब स्टार्ट करता है 80 किलोमीटर पर आवर से और डिक्रीज हो जाता है, डिक्रीज का मतलब होता है घट जाता है उसका स्पीड, और घट के कितना होता है 60 किलोमीटर पर आवर। कितना टाइम है प्यारे बच्चों, तो ओनली 5 सेकेंड में, ठीक है। तो हम पिछला दिन बताए थे कि जहाँ से स्पीड या फिर वेलोसिटी स्टार्ट होता है उसको बोलते हैं इनिशियल वेलोसिटी। और प्यारे बच्चों इनिशियल वेलोसिटी को हम लोग यू से सूचित करते हैं। किससे सूचित करते हैं? यू से।
तो हम लोग यहाँ पे ये पता चल रहा है कि स्टार्ट कर रहा है वो 80 किलोमीटर पर आवर से और आ, मतलब डिक्रीज हो रहा है, घट जाता है कितना से, 60 किलोमीटर से। तो हम यहाँ पे सॉल्यूशन में लिखेंगे u यानी कि इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी उस बस का कितना है, 80 किलोमीटर पर आवर। लेकिन प्यारे बच्चों ये किलोमीटर पर आवर में है, हम लोगों को किसमें चाहिए, मीटर पर सेकंड में। तो मीटर पर सेकंड में जाने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करें, करना पड़ेगा। अब आपको सोच रहे होंगे कि सर मीटर पर सेकंड में क्यों हम लोग चेंज कर रहे हैं, क्योंकि प्यारे बच्चों यहाँ पे जो टाइम है वो किसमें है, सेकंड में है, इसीलिए पाँच बटा अठारह से गुना कर दिए। अब ये चालीस दूना अस्सी और ये नौ दूना अठारह और यहाँ हो जाएगा दो सौ बटा में नौ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी आ गया। अब जरा फाइनल भी बराबर, तो भी का मतलब क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी। तो फाइनल वेलोसिटी कितना है, तो 80 से चलता है और 60 से लास्ट हो जाता है, तो फाइनल हुआ 60 किलोमीटर पर आवर। अब जब 60 किलोमीटर पर आवर में है, इसको अगर मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो कितना से मल्टीपल करेंगे, फाइव बाई एटीन से। तो ये कितना से होगा, नाइन टू जा एटीन, थर्टी टू जा सिक्सटी, यहाँ हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, टेन थ्री जा थर्टी, तो टेन फाइव जा fifty by three metre per second. तो सवाल अब क्या बोल रहे हैं कि एसेलरेशन टाइम दिया है हमें फाइव सेकेंड का, इसलिए एसेलरेशन निकालना है। तो ए का फार्मूला प्यारे बच्चों पिछले दिन पढ़े थे, ए बराबर भी माइनस यू बटा में टी। अब चलिए, तो भी के जगह पे कितना रखना है, भी के जगह पे रखना है पचास बटा तीन माइनस यू के जगह पे कितना रखना है, तो दो सौ बटा में नौ और बट्टा में टी कितना रखना है, पाँच। जरा और आगे सॉल्यूशन करते हैं, तो यहाँ पे कितना बनेगा, तो पाँच तो नीचे है तो नीचे पाँच लिख दिए। अब तीन और नौ का एलसीएम कितना हो गया, तो तीन और नौ का एलसीएम नौ, और थ्री से ये कितना बार में कटेगा, तो थ्री बार में, तो फाइव फिफ्टी थ्री जा वन फिफ्टी, डेढ़ सौ माइनस नौ से एक बार में कटेगा तो यहाँ हो जाएगा दो सौ। और प्यारे बच्चों आप देख पा रहे होंगे डेढ़ सौ में से दो सौ कटेगा तो माइनस में हुआ पचास और बटा में ये जब नौ नीचे आ जाएगा तो नौ पचे कितना, पैंतालीस, और इसको जब काट देंगे तो कितना बार में कटेगा, पाँच दस से पचास और पाँच नवा पैंतालीस, यानी कि minus ten by nine metre प्रति सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा इसका एसेलरेशन। तो प्यारे बच्चों सवाल को समझिए, बोल रहा था कि एक बस जो है 80 किलोमीटर स्टार्ट पर आवर से स्टार्ट होता है चलना और वो डिक्रीज होके 60 किलोमीटर हो जाता है।
कितने सेकंड में? पाँच सेकंड में। तो यहाँ u का वैल्यू दिया था, b का वैल्यू दिया था और a का वैल्यू, t का वैल्यू दिया था फाइव सेकेंड। तो हमें a का वैल्यू निकालना था, तो हम लोग निकाल लिए v माइनस you बटा टी से। तो सवाल को आप अच्छा से देखिएगा, समझिएगा, फिर आपको समझ आएगा। चलिए आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्योंकि ये NCERT का सवाल है तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप अच्छा से इसको प्रैक्टिस कीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा। तो चलिए तीसरा आप लिखिए क्वेश्चन, हम बोलते हैं। लिखा जाए, a train starting from, starting from a railway station, a railway station and moving with, and moving with uniform acceleration, moving with uniform acceleration, comma, attains, attains a speed, attains a speed 40 kilometer per hour in 10 minute, 40 kilometer per hour in 10 minute. Find its acceleration, find its acceleration. प्यारे बच्चों, ये भी एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है, आपको सीखना चाहिए कि इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे। ये एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है। इसमें क्या बोल रहे हैं प्यारे बच्चों कि एक ट्रेन जो है स्टार्ट होती है कहाँ से? रेलवे स्टेशन से। तो हम कितनी बार बोल चुके हैं कि जब कोई भी पार्टिकल चलना शुरू होता है तो चलना शुरू होता है और उस चलने का स्पीड नहीं दिया रहता है, तब हम लोग इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी को किससे सूचित करते हैं प्यारे बच्चों? यू से। तो यू का वैल्यू कितना मानना है? Zero metre per second. Initial velocity हो गया जीरो मीटर पर सेकेंड। लेकिन प्यारे बच्चों फाइनल वेलोसिटी हमें दिया हुआ है, फाइनल वेलोसिटी यानी कि v का वैल्यू दिया हुआ है कितना, तो वो 40 किलोमीटर पर आवर का स्पीड अटेंड कर लेता है, यानी कि प्राप्त कर लेता है। मान लीजिए कि सवाल ये बोल रहा है कि एक ट्रेन है जो रेलवे स्टेशन से चलना शुरू होता है और शुरू होते होते वो कितना किलोमीटर पर आवर स्पीड का पकड़ लेता है, 40 किलोमीटर पर आवर का स्पीड वो प्राप्त करता है, अटेंड करता है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि 40 किलोमीटर पर आवर क्या हुआ, फाइनल वेलोसिटी। अब इस किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, तो पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं, तो ये हो जाएगा बीस दूना चालीस, नौ दूना अठारह, बीस पच्चीस कितना, सौ बटा नौ मीटर पर सेकेंड। फिर बोल रहा है कि ये चीज़ होने में, यानी कि जब रेलवे स्टेशन से ट्रेन खुलती है तो 40 किलोमीटर पर आवर का स्पीड पकड़ने में उसको 10 मिनट का टाइम लगता है। यानी कि टाइम हमें दिया है कितना मिनट प्यारे बच्चों, 10 मिनट। हम लोग जानते हैं कि ऐसा यूनिट ऑफ टाइम क्या होता है, टाइम का ऐसा यूनिट क्या होता है, सेकेंड। तो एक मिनट में कितना सेकेंड, 60। तो इसलिए 60 को 10 से मल्टीपल करेंगे तो कितना सेकेंड हो जाएगा टोटल, 6 सेकेंड। तो कुल मिलाकर अब देखा जाए तो आप असेलरेशन निकाल सकते हैं, ए का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो ए का फार्मूला क्या, तो v माइनस यू बटा में t। तो यहाँ पे v का वैल्यू कितना है प्यारे बच्चों, हंड्रेड बाई नाइन, और माइनस u का वैल्यू कितना है, तो देखिए इनिशियल वेलोसिटी 0, क्योंकि वो रेलवे स्टेशन से स्टार्ट होता है। तो रेलवे स्टेशन से स्टार्ट होने का मतलब ये हुआ कि पहले ट्रेन तो रुकी होगी, और जब रुकी होगी तो उसका इनिशियल वेलोसिटी कितना, 0। तो u का वैल्यू 0, t का वैल्यू कितना आया, तो t का वैल्यू 600 आया। चूँकि हंड्रेड बाई नाइन में से जीरो घटेगा तब पर भी तो वही बचेगा हंड्रेड बाई नाइन और बट्टा नीचे कितना सिक्स हंड्रेड। तो प्यारे बच्चों ये हंड्रेड है और ये नाइन नीचे आ जाएगा तो नाइन इंटू सिक्स हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कटेगा तो कितना हो जाएगा एक बट्टा चौवन। और जब प्यारे बच्चों एक बट्टा अगर चौवन है तो इसको डिवाइड कीजिएगा तो zero point zero two something आएगा, ठीक है, zero point zero one nine कुछ समथिंग आएगा। तो हम लोग इसको डिवाइड कर सकते हैं और हम लोग आ, सही आंसर प्राप्त कर सकते हैं। वन नाइन लगभग आएगा इतना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो कुल मिलाकर प्यारे बच्चों हम लोगों का ये NCERT का यानी कि class 9th के ये सब बहुत वीवीआई क्वेश्चन था जो NCERT के class 9th के बुक में ये अब बीच में रहता है, यानी कि क्वेश्चन के तौर पे कुछ क्वेश्चंस बीच में भी दिया हुआ रहता है। तो हम लोग बीच बीच में जो भी क्वेश्चन मिलेगा उस क्वेश्चन को भी करते चलेंगे। तो प्यारे बच्चों ये तीन क्वेश्चन था जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट था, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी था। तो आज हम लोग इतना ही पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों अगले दिन हम लोग पढ़ेंगे वो ग्राफ पढ़ेंगे, यानी कि ग्राफ ऑफ मोशन, मोशन के लिए ग्राफ, या फिर बोल सकते हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन पढ़ेंगे किसी भी मोशन के लिए, यानी कि मोशन को ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कैसे किया जाता है। तो प्यारे बच्चों आप जो है अगले दिन का क्लास जो है ग्राफ, ग्राफ पढ़ेंगे। किसका ग्राफ, तो ऑफ मोशन का, यानी कि मोशन का कितने तरीके का ग्राफ होता है। तो इस ग्राफ वाले जो सेक्शन को पढ़ेंगे उसको आप प्लीज़ ग्राफ के कॉपी में ही नोट कीजिएगा, और हम खुद बताएंगे कि ग्राफ को कैसे ड्रॉ करना है, किस किस केस में कितना कितना क्या क्या का ग्राफ बनेगा। तो इसको हम लोग अगले दिन पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।